कर्तव्य ही ऐसा आदर्श है जो कभी धोखा नहीं दे सकता और धैर्य ऐसा कड़वा पौधा है जिस पर फल हमेशा मीठे आते हैं। नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे 28 नवंबर के CURRENT AFFAIRS पर। और देखिए आज की वीडियो में टोटल हम 11 CURRENT AFFAIRS पर डिस्कस करेंगे और साथ ही इनके स्पेशल फैक्ट को हम पूरी डिटेल में जानेंगे। और देखिए इस वीडियो के लास्ट में आपसे पाँच प्रश्न पूछे जाएंगे, तो आपको इन पांचों प्रश्नों के जवाब ही देने हैं। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान रखिए। और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको आज के CURRENT AFFAIRS के PDF की लिंक मिल जाएगी। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको इस चैनल के सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाए। और देखिए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के CURRENT AFFAIRS को। सबसे पहले बात कर लेते हैं कल के CURRENT AFFAIRS में पूछे गए सभी क्वेश्चन के सही उत्तरों की। देखिए कल क्वेश्चन का पहला प्रश्न था कि international day for the elimination of violence against women किस तिथि को मनाया गया। तो देखिए ये तिथि आपकी है 25 नवंबर। और दूसरा था कि डेविस कप 2019 किसने जीता है। तो देखिए डेविस कप 2019 को जीता है राफेल नाडाल ने। और तीसरा था कि वर्ल्ड एथलेटिक्स के द्वारा किसे पुरुष एथलीट ऑफ द ईयर 2019 चुना गया। तो देखिए इनका नाम है एलियुड किपचोगे। और चौथा था कि वर्ल्ड एथलेटिक्स के द्वारा किसे महिला एथलीट ऑफ द ईयर 2019 चुना गया है। तो देखिए इनका नाम है दालीलाह मोहम्मद। और देखिए आप परसों का वीडियो देख के जो है इसके बारे में रिवाइज कर लीजिएगा। और पांचवा प्रश्न था कि 19 से 21 नवंबर 2019 को शंघाई सहयोग संगठन के विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्रालयों के प्रमुखों की जो पांचवी बैठक है ये कहाँ पर संपन्न हुई है। तो देखिए इसका आयोजन अभी हाल ही में मास्को में किया गया था। और देखिए इस सम्मेलन के बारे में मैंने आपको जो है परसों के वीडियो में डिटेल में बताया था, तो परसों का वीडियो देख के इसको तुरंत रिवाइज कर लीजिएगा। और देखिए आज के CURRENT AFFAIRS का पहला और सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रश्न है कि 28वां बिहारी पुरस्कार किसे दिया गया। तो देखिए जो आपका 28वां बिहारी पुरस्कार है ये 2018 का पुरस्कार है, ठीक है, और इससे सम्मानित किया गया है मनीषा कुलश्रेष्ठ को। देखिए बिहारी पुरस्कार एक ऐसा पुरस्कार है जिसके बारे में एसएससी, बैंक, रेलवे, यूपीएससी, पीसीएस मतलब कोई भी भारत का ऐसा एग्जाम नहीं बचा इसमें ना पूछा जाता हो। और ख़ास तौर से ये राजस्थान के एग्जाम में पूछा जाता है और क्यों पूछा जाता है राजस्थान के एग्जाम में खास तौर से ये भी आपको पता चल जाएगा। अभी आपको क्या रखना है कि जो आपका 28वां बिहारी पुरस्कार है ये दिया गया है मनीषा कुलश्रेष्ठ को। देखिए आपको बता दूं राजस्थान की प्रसिद्ध लेखिका जो है मनीषा कुलश्रेष्ठ, इनको इनके उपन्यास स्वप्नाश के लिए जो है वर्ष 2018 का जो 28वां बिहारी पुरस्कार है ये दिया गया है हाल ही में। और देखिए आइए बिहारी पुरस्कार के बारे में जो है डिटेल में जान लेते हैं।
देखिए जो आपका बिहारी पुरस्कार है ये के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा प्रवर्तित तीन साहित्य पुरस्कारों में से एक है और इसे जो है केवल राजस्थानी या फिर राजस्थान के लेखकों को दिया जाता है। तो ये डिटेल्स याद रखना है कि जो आपका बिहारी पुरस्कार है ये केवल राजस्थान के लेखकों को दिया जाता है। और जो आपका बिहारी पुरस्कार है ये पिछले दस वर्षों में हिंदी या फिर राजस्थानी में प्रकाशित उत्कृष्ट लेखन के लिए जो है प्रदान किया जाता है इसके विजेता को। और एक खास बात और है, देखिए जो आपके प्रसिद्ध हिंदी कवि थे बिहारी जी, इनके नाम पर दिए जाने वाला जो आपका ये बिहारी पुरस्कार है इसमें दो दशमलव पाँच लाख यानी कि ढाई लाख रुपए का नगद पुरस्कार, एक प्रशस्ति पत्र और एक प्रतीक चिन्ह जो है ये विजेता को दिया जाता है। यानी कि जो आपका बिहारी पुरस्कार का विजेता है इसको ढाई लाख रुपए दिए जाते हैं और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है और एक प्रतीक चिन्ह जो है प्रदान किया जाता है। और देखिए जो आपका के के बिरला फाउंडेशन है इसके बारे में जान लीजिए। देखिए जो आपका के के बिरला फाउंडेशन है जो कि बिहारी पुरस्कार देता है, तो इसका नाम जो है ये प्रसिद्ध भारतीय उद्योगपति कृष्ण कुमार बिरला यानी कि के के बिरला के नाम पर रखा गया है। और इस फाउंडेशन की स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी और इसका जो मुख्यालय आपका ये दिल्ली में स्थित है, ठीक है। तो बिहारी पुरस्कार के बारे में और के का के के बिरला फाउंडेशन इन दोनों के बारे में याद रखना है। लेकिन सबसे पहले क्या रखना है कि अट्ठाईसवां बिहारी पुरस्कार दिया गया है राजस्थान की प्रसिद्ध लेखिका मनीषा कुलश्रेष्ठ को। इनकी जो, इनका जो उपन्यास है इसका नाम है स्वप्न नाश, ठीक है। और देखिए दूसरा प्रश्न है कि वर्ष 2019 का अंतर्राष्ट्रीय प्रेस फ्रीडम अवार्ड किसने जीता? तो देखिए 2019 का जो आपका अंतर्राष्ट्रीय प्रेस फ्रीडम अवार्ड है इसको जीता है नेहा दीक्षित ने। और जबकि नेहा दीक्षित है इनको ये पुरस्कार क्यों दिया गया है और किसके द्वारा दिया गया है ये भी जान लीजिए। देखिए जो आपका ये पुरस्कार है अंतर्राष्ट्रीय प्रेस फ्रीडम पुरस्कार, ठीक है, ये जो है कमेटी टू प्रोटेक्ट जर्नलिस्ट के द्वारा जो है प्रदान किया जाता है हर साल, जो कि एक गैर लाभकारी संगठन है। और देखिए जो आपका ये पुरस्कार है अंतर्राष्ट्रीय प्रेस फ्रीडम पुरस्कार, तो इसका उद्देश्य क्या है प्राप्त देने का? देखिए इसका उद्देश्य उन पत्रकारों को प्रोत्साहित करना है जिन्होंने बिना डरे एक पत्रकार होने के दायित्व को निभाया है। और जबकि नेहा दीक्षित है इनको ये पुरस्कार क्यों दिया गया है? देखिए नेहा दीक्षित को भारत में यौन तस्करी के घोटालों पर अपनी रिपोर्ट के लिए ये पुरस्कार दिया गया है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय प्रेस फ्रीडम पुरस्कार दिया गया है 2019 का। तो ये डिटेल्स याद रखना है, लेकिन एक लाइन में दिमाग में फीड कर लीजिए कि भारतीय पत्रकार नेहा दीक्षित को 2019 का अंतर्राष्ट्रीय प्रेस फ्रीडम अवार्ड दिया गया है। और देखिए कई लोग आजकल कह रहे हैं सर वीडियो काफ़ी लंबा हो जा रहा है। देखिए किसी भी चीज़ को जब तक डिटेल में नहीं जानेंगे तब तक सारे प्रश्न एग्जाम में आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे। देखिए मैं चाहूँ तो आपको ये करंट अफेयर सेशन जो है दस मिनट में, नौ मिनट में, आठ मिनट में बता सकता हूँ, लेकिन मेरा उत्तरदायित्व ये है कि आपको कंप्लीट जानकारी दी जाए ताकि आप किसी भी एग्जाम में बैठ जाएँ तो आपको कोई प्रश्न अगर करंट अफेयर का मिल जाए तो उसको आप आसानी से सॉल्व कर लें। तो इसीलिए मैं डिटेल बताता हूँ, भले वीडियो लंबा हो जाता है, ठीक है। वैसे भी 18 मिनट 20 मिनट की क्लास कोई लंबी नहीं होती है। अगर आप यूपीएससी पीसीएस की तैयारी करते हैं तो तीन-तीन घंटे की लगातार क्लासेस होती हैं वहाँ पे क्लासरूम में।
और वैसे भी जो आपके वनडे एग्जाम होते हैं वहाँ पे कम से कम एक से दो घंटे तो आपको बैठने पड़ते हैं, तो आपको वही दो तीन घंटे का मटेरियल मैं आपको जो है यहाँ पे पंद्रह से अट्ठारह मिनट में दे देता हूँ, ठीक है। तो बिल्कुल निश्चिंत रहिए और कंटेंट को आराम से सुनिए, इसको नोट कीजिए और इसको याद कीजिए। देखिए तीसरा प्रश्न है कि भारत के पहले क्वालिटी रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो देखिए जो भारत का पहला क्वालिटी रत्न पुरस्कार है ये सुरेश कृष्णा को दिया गया है। और सुरेश कृष्णा कौन है? देखिए जो भारत का पहला क्वालिटी रत्न पुरस्कार है ये सुंदरम फास्टनर्स लिमिटेड के जो अध्यक्ष हैं सुरेश कृष्णा, ठीक है, इनको दिया गया है। और इनको ये पुरस्कार जो है व्यावसायिक निकाय भारतीय उद्योग परिसंघ इंस्टीट्यूट ऑफ क्वालिटी के द्वारा बेंगलुरु में आयोजित हाल ही में सत्ताईसवें क्वालिटी सम्मेलन में प्रदान किया गया। तो ये डिटेल्स नोट कर लीजिए। लेकिन सबसे पहले क्या रखना है कि सुरेश कृष्णा जो कि सुंदरम फास्टनर्स लिमिटेड के अध्यक्ष हैं, इनको 2019 के क्वालिटी रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और एक खास बात और है, ये जो आपका क्वालिटी रत्न पुरस्कार है इसका ये पहला संस्करण है, इसी साल ये पुरस्कार स्टार्ट हुआ है, ठीक है। और ये चौथा प्रश्न है कि वर्ष 2019 का एकलव्य पुरस्कार किसे दिया गया? देखिए आज पुरस्कारों की लाइन लगी है आज के वीडियो में, और जितने भी पुरस्कार मैं आपको बता रहा हूँ आगामी जितने भी एग्जाम में देखिएगा आपको कम से कम दो से तीन प्रश्न यहाँ से मिलेंगे। देखिए जो आपका 2019 का एकलव्य पुरस्कार है ये दिया जाएगा जिहिली दला बेहेरा को, और जबकि जिहिली दला बेहेरा हैं ये बिलोंग करती हैं उड़ीसा राज्य से, ठीक है। तो आइए इस पुरस्कार के बारे में जान लेते हैं। देखिए जो आपकी जीली दला बेहरा है ये अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में जो है भारत का और साथ ही साथ उड़ीसा का जो है नाम रोशन कर चुकी हैं, और इनको अभी हाल ही में जो है 2019 के सत्ताईसवें एकलव्य पुरस्कार से जो है सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है। और देखिए जो आपका ये एकलव्य पुरस्कार है इसके बारे में शॉर्ट में जान लेते हैं। देखिए Indian Metals Public Charitable Trust के द्वारा जो है स्थापित जो आपका वार्षिक पुरस्कार है इसका नाम है एकलव्य पुरस्कार, ठीक है। तो इसका जो विनर होता है यानी कि विजेता होता है उसको एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है और इसके साथ में जो है पाँच लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। तो देखिए ये सारी चीज़ें एग्जाम में पूछी जाती हैं कि कौन से पुरस्कार में जो है कितनी धनराशि दी जाती है, किसके द्वारा दिया जाता है। तो इसलिए मैं आपको ये पूरी डिटेल्स बता रहा हूँ, इसको आप नोट करते जाइए, ठीक है। लेकिन सबसे पहले यह रखना है कि 2019 का जो एकलव्य पुरस्कार है ये किसे दिया जाएगा? जीली दला बेहरा को, जो कि आपका उड़ीसा से बिलोंग करती हैं और ये उड़ीसा की एक महिला वेट लिफ्टर है, ठीक है। और पांचवा प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी कंपनी बाजार पूंजीकरण में साढ़े नौ लाख करोड़ के आंकड़े को पार करने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई? तो देखिए ये कंपनी आपकी है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। और देखिए आपको बता दूं ये कीर्तिमान छूने वाली रिलायंस इंडस्ट्रीज जो है ये भारत की पहली और एकमात्र कंपनी है जिसने साढ़े नौ लाख करोड़ रुपए के आंकड़े को पार किया है, ठीक है। तो इतना बाजार पूंजीकरण का आंकड़ा जो है अब तक किसी का नहीं था।
देखिए इस साल जो आपका रिलायंस है, ठीक है, तो रिलायंस के शेयरों में जो है पैंतीस फीसदी की वृद्धि हुई है और इसका जो सेंसेक्स है इसमें महज जो है बारह फीसदी की बढ़त हासिल की है। और इसी के साथ जो है जो आपका ये रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड, ठीक है, इसका बाजार पूंजीकरण कितना हो गया बढ़कर साढ़े नौ लाख करोड़ रुपए, ठीक है, इसको आप याद रखेंगे। और देखिए रिलायंस इंडस्ट्रीज के बाद जो है मार्केट कैप यानी कि जो आपका बाजार पूंजीकरण है, तो इसके आधार पर टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज यानी कि टीसीएस है, ठीक है, तो टीसीएस का नाम आता है। टीसीएस का जो है मार्केट कैप कितना है वर्तमान में सात दशमलव नौ एक लाख करोड़ रुपए। तो इसको आप एक्स्ट्रा में याद रखेंगे, लेकिन सबसे पहले क्या रखना है आपको कि जो आपका रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड है इसका वर्तमान में बाजार पूंजीकरण कितना बढ़ के हो गया है नौ दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपए, और इस आंकड़े को पार करने वाली ये भारत की पहली कंपनी बन गई है। छठा प्रश्न है कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ आतंकवाद रोधी और संगठित अपराध के क्षेत्र में सहयोग को मजबूत करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो देखिए आपको बता दूं कि अभी हाल ही में भारत ने जो है उज्बेकिस्तान के साथ आतंकवाद रोधी और संगठित अपराध के क्षेत्र में सहयोग को मजबूत करने के लिए जो है एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है। और देखिए जो भारत के गृह मंत्री हैं अमित शाह और उज्बेकिस्तान के गृह मंत्री यानी कि होम मिनिस्टर हैं पुलत बोबोजोनोव, तो इन दोनों ने भी हाल ही में समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। और देखिए इस समझौते में जो है आतंकवाद रोधी, संगठित अपराध और मानव तस्करी समेत विभिन्न क्षेत्र जो है ये शामिल है, ठीक है। तो इन क्षेत्रों में सहयोग को और बढ़ाने के लिए भारत के गृह मंत्री अमित शाह और जो आपके उज्बेकिस्तान के गृह मंत्री हैं इनका नाम है पुलत बोबोजोनोव, इन दोनों के बीच में एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है, तो इसको आप याद करेंगे। और देखिए उज्बेकिस्तान के बारे में बात कर लेते हैं हम। देखिए उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद है और उज्बेकिस्तान की मुद्रा है उज्बेकिस्तानी सोम, ठीक है। और सातवां प्रश्न है कि हाल ही में किस देश में ब्यूबोनिक प्लेग के कुछ मामले सामने आए हैं? तो देखिए अभी हाल ही में जो आपका चीन यानी कि चाइना है, यहाँ पर जो है ब्यूबोनिक प्लेग के जो है कुछ मामले सामने आए हैं। देखिए आपको बता दूं कि जो आपका ब्यूबोनिक प्लेग है ये संक्रमित पिस्सू के काटने से फैलता है और जो आपका प्लेग है ये एक बैक्टीरियल बॉर्न डिजीज यानी कि जीवाणु जनित रोग है, इसको आप याद रखेंगे। देखिए एग्जाम में अक्सर प्रश्न पूछा था कि कौन सी बीमारी वायरस से होती है, कौन सी बैक्टीरिया से होती है, कौन सी फंजाई से होती है। तो इसलिए मैं आपको हर वीडियोज़ में बताता रहता हूँ कि कौन सा बीमारी जो है किससे होता है, ठीक है। तो जो आपका प्लेग है ये एक जीवाणु जनित रोग है और ये जीवाणु जो है इसका नाम क्या है? देखिए ये जीवाणु जो है ये आपका यर्सिनिया पेस्टिस बैक्टीरियम है, ठीक है, यानी कि यर्सिनिया पेस्टिस बैक्टीरियम यानी कि यर्सिनिया पेस्टिस जीवाणु जो है इसके कारण जो है आपका ये ब्यूबोनिक प्लेग नामक बीमारी फैलता है। देखिए वैसे जो आपका प्लेग बीमारी है ये तीन प्रकार का होता है, कौन कौन से प्रकार होते हैं इसको भी जान लेते हैं। देखिए प्लेग बीमारी तीन प्रकार का होता है, पहला आपका है ब्यूबोनिक प्लेग, दूसरा है सेप्टिसिक प्लेग और तीसरा आपका है न्यूमोनिक प्लेग, ठीक है। तो प्लेग के ये तीनों प्रकार आपको याद रखने हैं। लेकिन सबसे पहले अभी करंट न्यूज़ क्या रखनी है कि अभी हाल ही में चीन में जो है ब्यूबोनिक प्लेग के कुछ मामले सामने आए हैं। और जो आपका ये ब्यूबोनिक प्लेग नामक बीमारी है ये किस जीवाणु के द्वारा फैलता है, इसका नाम है यर्सिनिया पेस्टिस बैक्टीरियम। और आठवां प्रश्न है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के एक अध्ययन के अनुसार किस देश के किशोर अन्य देशों के किशोरों की तुलना में अधिक सक्रिय हैं? तो देखिए ये देश आपका भारत ही है। देखिए अभी हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने एक अध्ययन के अनुसार अपना एक रिपोर्ट जारी किया है और उसमें उसने बताया है कि जो भारत के किशोर हैं ये अन्य देशों के किशोरों की तुलना में अधिक सक्रिय यानी कि एक्टिव हैं। देखिए डब्ल्यू एच ओ के द्वारा किए गए इस अध्ययन में कुल 16 लाख बच्चों को शामिल किया गया, इन पर सर्वे किया गया और ये जो है उसके बाद फिर आंकड़ा जारी किया गया। देखिए जो आपका विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, इसने ये अध्ययन जो है ये 11 साल से 17 साल के छात्रों पर किया। ठीक, तो ये सारी चीज़ें आप याद रखेंगे। लेकिन सबसे पहले क्या रखना है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के अध्ययन के अनुसार भारत के जो किशोर हैं ये अन्य देशों के किशोरों की तुलना में अधिक एक्टिव यानी कि सक्रिय हैं, चाहे ये फेसबुक पे हो, ट्विटर पे हो या फिर क्या नाम है पबजी खेलने में हो या फिर जो आपका वो क्या नाम है टिकटॉक आ गया आजकल, ठीक है, तो उस पर सक्रिय हो। देखिए अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की। देखिए जो आपका वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसका मुख्यालय आपका जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसके वर्तमान में हेड है टेड्रोस एडनॉन। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की गई थी 7 अप्रैल 1948 को। और नौवां प्रश्न है कि हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस विधानसभा के द्वारा पारित पत्रकार एवं पत्रकारिता संस्थान हिंसा और संपत्ति की क्षति रोकथाम 2017 विधेयक को स्वीकृति दे दी है? तो देखिए ये विधानसभा आपकी है महाराष्ट्र की विधानसभा। और देखिए आपको बता दूं जो आपका ये पत्रकार एवं पत्रकारिता संस्थान हिंसा और संपत्ति की क्षति रोकथाम 2017 विधेयक है, इसकी क्या विशेषता है? देखिए इस अधिनियम में पत्रकारों या फिर पत्रकारिता संस्थानों के मामले में नुकसान पहुंचाने वाले को 3 साल की सज़ा और पचास हज़ार रुपये के जुर्माने का जो है प्रावधान किया गया है। यानी कि अगर कोई भी आरोपी किसी पत्रकारिता संस्थान पर हमला करता है, उसको क्षति पहुंचाता है या फिर किसी पत्रकार के साथ मारपीट करता है तो उसको 3 साल की जेल हो सकती है और पचास हज़ार रुपये का जो है जुर्माना उसको देना पड़ सकता है। और देखिए इसके साथ ही संस्थान को किसी भी तरह की क्षति पहुंचाने या फिर पत्रकारों के इलाज का जो व्यय होगा, ठीक है, यानी कि अगर वो किसी पत्रकार का हाथ पैर तोड़ देता है तो उस पत्रकार का इलाज का जो खर्चा होगा ये उस अभियुक्त को यानी कि जो आरोपी होगा उसको देना पड़ेगा। और अगर उस जो आपका आरोपी होगा अगर वो संस्थान में कोई तोड़फोड़ करता है तो उसकी मरम्मत का जो खर्चा होगा ये आरोपी को ही देना पड़ेगा, ऐसा इस विधेयक में कहा गया, ठीक है।
और देखिए आपको बता दूं जो आपका महाराष्ट्र राज्य है ये इस तरह का कानून जो है इसको पारित करने वाला पहला राज्य बन गया है भारत का, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। और देखिए महाराष्ट्र की बात तो करना भी बेकार ही है, क्योंकि महाराष्ट्र में जो है एक अस्थायी सरकार अभी बनी हुई है। मतलब अभी महाराष्ट्र का जो मुख्यमंत्री है इसने अभी शपथ नहीं ली है। अभी कुछ दिनों पहले जो है देवेंद्र फडणवीस वहाँ के मुख्यमंत्री बने थे, लेकिन बाद में इनकी सरकार गिर गई, ये बहुमत साबित नहीं कर पाए। देखिए महाराष्ट्र में एक गाना बहुत सूट करता है, वो गाना आजकल आया है जो कि कुछ ऐसा कर कमाल तेरा हो जाऊं, मैं किसी और का हूँ फिलहाल तेरा हो जाऊं। तो महाराष्ट्र में जो है जो आपका भारतीय जनता पार्टी वो सोच रही है कि मैं जो है सरकार अपनी बना लूँ, शिवसेना मेरी हो जाए, लेकिन शिवसेना जो है ये किसी और के साथ सरकार बनाने जा रही है। तो देखिए अभी हो सके तो कुछ दिनों में जो है जो आपके उद्धव ठाकरे जो है ये मुख्यमंत्री बन जाएंगे, कहाँ के, महाराष्ट्र के, ठीक है। और इनका गठबंधन होगा किसके साथ, कांग्रेस के साथ और एनसीपी के साथ। तो जब ये बनेंगे तब मैं आपको बताऊंगा, अभी जब तक बन नहीं जाते तब तक जो है कोई भी जानकारी मैं उसके बारे में आपको नहीं दूंगा। तो अभी महाराष्ट्र विधानसभा के द्वारा पारित किए गए इस पत्रकार एवं पत्रकारिता संस्थान हिंसा और संपत्ति की क्षति रोकथाम 2017 विधेयक के बारे में ये डिटेल्स याद रखना है आपको, ठीक है। और देखिए दसवां प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। ये प्रश्न है माँ हृदय कास्य स्विधनम किसका आदर्श वाक्य यानी कि मोटो है जिसे हाल ही में जारी किया गया है। तो देखिए अगर कोई संस्था नई बनी होगी तो उसका नया मोटो भी जारी किया जाएगा। और अभी हाल ही में जो है जो आपका लोकपाल है ये नया नया बना था, बाकी सारे पुराने संस्थान हैं। देखिए जो आपका माँ हृदय कास्य विधनम जो है ये आदर्श वाक्य आपका जो है लोकपाल का है। और अभी हाल ही में इसको जारी किया गया है जो आपके लोकपाल के अध्यक्ष हैं न्यायमूर्ति पिनाकी चंद्र घोष, ठीक है। तो अभी हाल ही में लोकपाल के अध्यक्ष न्यायमूर्ति पिनाकी चंद्र घोष ने जो है लोकपाल का लोगो और आदर्श वाक्य दोनों जारी किया है। और देखिए इसका लोगो तो बाद में चर्चा करेंगे, लेकिन अभी इसके आदर्श वाक्य को याद रखना है। देखिए जो आपका लोक लोकपाल का आदर्श वाक्य है ये आपका है माँ हृदय कास्य स्वीधनम, ठीक है। इसका अर्थ क्या है, देखिए इसका अर्थ है किसी के धन का लोभ मत करो, ठीक है। तो इसको आप याद रखेंगे। और देखिए ग्यारहवां प्रश्न है कि इसरो के द्वारा हाल ही में प्रक्षेपित किए गए भारतीय निगरानी सैटेलाइट कार्सो कार्टोसैट थ्री को जो है किस लॉन्च व्हीकल से लॉन्च किया गया है। तो देखिए कार्टोसैट थ्री जो है ये काफ़ी चर्चा में है और इसको अभी हाल ही में लॉन्च किया है इसरो ने P S L V C forty seven से। देखिए पी एस एल वी का पूरा नाम है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक है। तो polar satellite launch vehicle C forty seven से बयाली में भारतीय जो उपग्रह यानी कि सैटेलाइट है कार्टोसैट थ्री इसको लॉन्च किया गया है। और इसकी विशेषता क्या है, देखिए जो आपका कार्टोसैट थ्री है इसको जो है इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया है और ये जो है सबसे ताकतवर कैमरे वाला नागरिक उपग्रह है। और जो आपका कार्टोसैट थ्री है ये पृथ्वी से 509 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया गया है। और देखिए कार्टोसैट थ्री के बारे में एक जानकारी बताई जा रही है कि इसका कैमरा इतना पावरफुल है कि अगर आप पृथ्वी पर खड़े हैं तो आपकी जो घड़ी की सुई है, ठीक है, तो उसको देखा जा सकता है कि वो आपकी घड़ी में कितना समय बजा रही है, ठीक है। तो इतना पावरफुल आपका ये कैमरा है कार्टोसैट थ्री का।
और एक एक्स्ट्रा जानकारी याद रखनी है जो कि जो आपका ये P S L V C forty seven था, ठीक है। तो इस, इसके द्वारा जो है कार्टोसेट थ्री के द्वारा थ्री के साथ साथ जो है तेरह अमेरिकी नैनो सैटेलाइट्स को भी जो है सफलतापूर्वक अभी हाल ही में इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो ये पूरी की पूरी डिटेल जो है आप इसको नोट कर लीजिए। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS. और अब हम बात कर लेते हैं आज के सभी क्वेश्चन पे। देखिए आज के क्वेश्चन अपडेट का पहला प्रश्न है कि राष्ट्रीय दुग्ध दिवस कब मनाया गया, इसका आंसर बताइए। और आपके लिए दूसरा प्रश्न है कि किस तिथि को भारतीय संविधान दिवस मनाया जाता है, इसका आंसर बताइए। और ये तीसरा प्रश्न आपके लिए कि किस देश में मौजूद फ्लोटिंग स्कूल प्रोजेक्ट को हाल ही में आगा खां आर्किटेक्चर अवार्ड से सम्मानित किया गया। देखिए इसके बारे में मैंने आपको कल के वीडियो में डिटेल में बताया था, तो कल का वीडियो देखिए, इसको जरूर रिवाइज कर लीजिएगा। और चौथा प्रश्न आपके लिए कि किस राज्य में मौजूद गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान को टाइगर रिजर्व बनाए जाने की घोषणा की गई है, इसका आंसर बताइए। और देखिए ये जो है इस राज्य का चौथा जो है टाइगर रिजर्व होगा। बाकी के तीन टाइगर रिजर्व कौन कौन से हैं इनका नाम भी बताना है, क्योंकि कल के वीडियो मैंने आपको बताया था। और आपके लिए पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय तीरंदाज दीपिका कुमारी और अतनु दास ने कोलकाता में एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप में रिकर्व और कंपाउंड मिश्रित स्पर्धा में कौन सा पदक जीता है, इसका आंसर बताइए। तो इसी प्रश्न के साथ आज का CURRENT AFFAIRS यहीं समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे कल के CURRENT AFFAIRS के साथ। वीडियो को भी लाइक करके शेयर कर दीजिएगा और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि ये अगले वीडियो का नोटिफिकेशन को ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाए। और देखिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे सोशल मीडिया की सारी लिंक मिल जाएगी, वहाँ पे क्लिक करके इन सबको ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको यहाँ से भी जीएस और CURRENT AFFAIRS के अपडेट मिलते रहें। तो इसी प्रश्न के साथ तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and have a nice day.